नमस्कार। पपला और जिया की Lovestory किसी फिल्मों से कम नहीं है। जिया को सामने लाने की धमकी देने पर पपला टूट रहा है और पुलिस को जानकारी देने लगा है। पुलिस के अनुसार हरियाणा के पपला गैंग के पास एक और स्वचालित हथियार है। आरोपी पपला से पूछताछ करने में जुटी पुलिसकर्मियों का कहना है कि हथियार बरामद होने पर पता चलेगा कि ए के फोर्टी सेवन या फिर ए के फिफ्टी सिक्स है। इनमें से एक हथियार गैंग के पास और है। इस हथियार की बरामदगी के लिए कुछ संदिग्ध ठिकानों पर दबिश दी गई है। हालांकि पपला पूछताछ के दौरान गुमराह भी कर रहा है। आईजी हवा सिंह घुमरिया ने बताया कि पपला से पूछताछ में एक और स्वचालित हथियार से संबंधित जानकारी मिली है, लेकिन उक्त हथियार अभी बरामद करना शेष है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक पपला से उसके सोशल अकाउंट से संबंधित जानकारी मांगी है, लेकिन पूछताछ में पहले पपला सहयोग नहीं कर रहा था। बाद में जेल जा चुकी उसकी महिला मित्र को फिर से रिमांड पर उसके सामने लाने की चेतावनी दी। तब आरोपी पपला ने खुद के सोशल मीडिया अकाउंट पर पांच अकाउंट होने बताया है, उनके पासवर्ड ही बताया है। गौरतलब है कि पपला और जिया एक दूसरे से प्रेम भी करते हैं और गिरफ्तारी के बाद नीमराना थाने में पहली बार आमने सामने आने पर गले से लिपटकर रोने लग गए थे। आईजी घुमरिया ने बताया कि बहरोड थाने पर अंधाधुंध फायरिंग मामले में गिरफ्तार पपला की रिमांड पूरी होने पर सोमवार को उसे न्यायालय में पेश किया जाएगा। आरोपी पपला के मंडावर लूट के मामले में कौन-कौन से अन्य बदमाश शामिल थे, इस संबंध में पूछताछ की जाएगी। पुलिस के अनुसार जिया के बैंक खाते में महिपाल रकम जमा करवाता था। पुलिस ने बताया कि महिपाल गुर्जर के खिलाफ पहले से कोई आपराधिक प्रकरण दर्ज नहीं है। आरोपी महिपाल पपला गैंग द्वारा लूट व वसूली की रकम को बिजनेस में लगाकर एक नंबर में करता था। जिया के बैंक खाते में हरियाणा से महिपाल खुद के खाते से रुपये जमा करवा रहा था। पपला गैंग की धमकी देकर महिपाल कई व्यापारियों से हिस्सेदारी मांगता था और खुद ने कई ट्रक भी खरीद रखे थे। वहीं दूसरी ओर मुंडावर पुलिस की पाँच दिन की रिमांड अवधि पूरी होने के बाद पपला को सोमवार को कोर्ट में पेश किया जाएगा। पुलिस का मानना है कि पपला गैंग के पास एक और स्वचालित हथियार है, जिसे पुलिस अभी बरामद नहीं कर पाई है और पुलिस उसे जल्दी से जल्द बरामद करने में जुटी है। देखते हैं अभी पपला गैंग से जुड़ी और क्या जानकारी निकल कर सामने आती है। तब तक के लिए Namaste INDIA चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहे Namaste INDIA परिवार के साथ।